हेलो क्लास, आज हमारी Problem दी गई है, उसमें बताया गया है कि अगर y की वैल्यू कितनी हो 500 e की पावर सेवन एक्स प्लस 600 e की पावर माइनस सेवन एक्स दिया है, ठीक। तो हमें प्रूव करना है कि डबल डिफ्रेंशिएट करने पर कितना आना चाहिए, 49y आना चाहिए, ये हमें प्रूव करना है। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, इस सवाल को उठा लेंगे। इस सवाल को लिखेंगे तो क्या आएगा हमारा, y equal to five hundred e की power seven x plus six hundred e की पावर माइनस सेवन एक्स। अब इसमें से और इसमें से हम कॉमन क्या कर सकते हैं, देखिए ध्यान से देखिए, इसमें से इसमें से हंड्रेड कॉमन कर सकते हैं, तो हंड्रेड कॉमन कर लीजिए। तो हम बचेगा क्या, फाइव ई की पावर सेवन एक्स प्लस यहाँ क्या बचेगा, सिक्स ई की पावर माइनस सेवन एक्स, ये हमारा बचेगा, और यहाँ वाई। अब इसका करेंगे डिफ्रेंशिएट, तो डिफ्रेंशिएट क्या करेंगे तो क्या आएगा, d by d x y equal to यहाँ क्या आएगा हंड्रेड। अब यहाँ डिफ्रेंशिएट होगा तो d by d x five e की power seven x plus d by d x क्या आएगा सिक्स ई की पावर माइनस सेवन एक्स, ये फॉर्म मिल जाएगा। अब देखिए फाइव कॉन्स्टेंट और सिक्स कॉन्स्टेंट है, दोनों को बाहर कर लेंगे तो क्या आएगा हंड्रेड, फाइव बाहर होगा d by d x e की पावर सेवन एक्स प्लस यहाँ पे देखिए सिक्स बाहर होगा तो डी बाई डी एक्स क्या आएगा ई की पावर माइनस सेवन एक्स, ये फॉर्म मिल जाएगा। अब देखिए ई के लिए ये पूरा क्या है, एक्स है, तो अगर ई के लिए पूरा एक्स है तो हमें पता है कि डी बाई डी एक्स अगर हम करते हैं किसका, ई की पावर एक्स का, तो क्या मिलता है हमको, ई की पावर एक्स ही मिलता है। तो उसका क्या मिलेगा हंड्रेड फाइव ई की पावर सेवन एक्स। अब इस सेवन एक्स का भी डिफ्रेंशिएट करेंगे ना, क्योंकि इसी को हमने लेट किया था, तो सेवन एक्स का क्या आएगा, सेवन आएगा, ठीक, प्लस इसी तरह सिक्स, यहाँ पे इसका क्या आएगा, ई की पावर माइनस सेवन एक्स और माइनस सेवन एक्स का करेंगे तो क्या आएगा, माइनस का सेवन आ जाएगा, ठीक ना। अब इसको थोड़ा सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा hundred seven multiply five e की power seven x plus six multiply minus seven e की पावर माइनस सेवन एक्स, ये फॉर्म मिल गया। और यहाँ क्या आएगा d y upon d x. अब इसका क्या करेंगे, डबल डिफ्रेंशिएट करना है ना, तो इसका भी दोबारा डिफ्रेंशिएट हम करेंगे तो क्या मिलेगा d by d x d y upon d x, इसका कहते हैं इक्वल टू यहाँ पे क्या आएगा हंड्रेड, यहाँ पे देंगे तो d by d x seven multiply five e की power seven x plus minus minus d by d x six multiply seven e की पावर माइनस सेवन एक्स, ये होगा। अब देखिए यहाँ से क्या करेंगे, सेवन और फाइव जो मल्टीप्लाई में ये क्या है कांस्टेंट तो बाहर हो जाएंगे, यहाँ से ये भी कांस्टेंट तो बाहर हो जाएंगे, हमारा आएगा hundred seven multiply five d by d x e की पावर सेवन एक्स बाहर हो गया, फिर माइनस यहाँ पे देखिए six six multiply seven d by d x e की power minus seven x e की पावर माइनस सेवन एक्स, ये बन जाएगा हमारा, ठीक ना। अब देखिए यहाँ से सेवन और सेवन कांस्टेंट है तो इसको पूरे और दोनों कॉमन है तो हम इसको बाहर कर लेंगे, क्या आएगा हंड्रेड मल्टीप्लाई सेवन बचेगा फाइव। अब देखो ई की पावर एक्स है तो ई की पावर एक्स से क्या होता है, ई की पावर एक्स ही होता है यहाँ से, और इस फिर जिसको हमने लेट किया सेवन एक्स को, क्योंकि सेवन एक्स था, इसको जब लेट करेंगे तो यहाँ क्या आएगा सेवन एक्स का डिफ्रेंशिएट करेंगे और सेवन एक्स का डिफ्रेंशिएट क्या आएगा हमारा सेवन आएगा।
ठीक, माइनस यहाँ पर अगर नोटिस करेंगे तो देखिए सिक्स हमने सेवन तो बाहर कर लिया था, यहाँ से ई की पावर एक्स क्या आएगा, ई की पावर माइनस सेवन एक्स आएगा, फिर सेवन एक्स क्या करेंगे माइनस सेवन एक्स का तो क्या आएगा, माइनस का सेवन आ जाएगा, ठीक, ये फॉर्म मिल जाएगा और यहाँ पर जाएगा हमारा डी स्क्वायर वाई अपॉन में डी एक्स का होल स्क्वायर। अब देखिए यहाँ से सेवन और यहाँ सेवन दोनों को कॉमन है तो बाहर कर लीजिए तो क्या आएगा hundred multiply seven multiply seven और यहाँ बचे कितना हमारा फाइव ई की power seven x minus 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 क्या हो जाएगा प्लस क्या आएगा सिक्स ई की पावर माइनस सेवन एक्स, ये फॉर्म मिल जाएगा। आप हंड्रेड को अंदर भेज दीजिए तो हंड्रेड की जब अंदर भेजेंगे तो क्या आएगा हमारा सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, ये फोर्टी नाइन बनेगा, अंदर आएगा फाइव हंड्रेड ई की पावर सेवन एक्स, फिर ये से मल्टीप्लाई करें कितना आएगा सिक्स हंड्रेड ई की पावर माइनस सेवन एक्स, ये मिल जाएगा। और ये पूरी वैल्यू ध्यान देखिए, ये पूरी वैल्यू हमारी क्या है वाई तो है ना, तो इसकी जगह हम क्या लिखेंगे वाई लिखेंगे, तो क्या आएगा forty nine y, double difference eight, ठीक है ना। तो यहाँ से हमारे प्रूफ हो जाएगा और यहाँ से हमारा आंसर आ जाएगा। तो ऐसे ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। अगर आपके पास खुद के कोई मैथ Problem है तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें बता देंगे, बता दीजिएगा, हम उसका solution आपको बता देंगे। तो आज की क्लास के लिए धन्यवाद।